अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम TPACKs के बाकी एक्रोनिम्स को स्टडी करेंगे और आपने इसमें कंफ्यूज नहीं होना। अब इसमें कैसे कंफ्यूजन से बचा जा सकता है ये मैं आपको बताऊंगी। तो हमने जो पहले एक्रोनिम्स पढ़े थे आ, वो क्या था? सबसे पहले कंटेंट नॉलेज जो सी के है, अपने सब्जेक्ट के बारे में जो आप पढ़ा रहे हैं आ, उसके बारे में नॉलेज होना। P K pedagogy, art of teaching के बारे में, क्योंकि हर सब्जेक्ट को पढ़ाने का तरीक़ेकार अलग होता है। जिससे स्पोर्ट्स का टीचर अपने स्टूडेंट के साथ इंटरेक्शन करता है, वैसे लिटरेचर का टीचर इंटरेक्शन नहीं करता। इसी तरीके से तीसरा था टेक्नोलॉजिकल नॉलेज, ठीक है, यानी कि आपको टेक्नोलॉजी जो है इस वक्त इस वक्त हमारे पास जितनी भी टेक्नोलॉजिकल फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं जो टीचिंग लर्निंग में सपोर्ट कर सकती हैं या उन्हें सपोर्ट नहीं कर सकती, कितनी सपोर्ट कर सकती हैं, कम या ज़्यादा, उसके बारे में नॉलेज होना। अब हम इनमें से दो चीज़ों को कंबाइन करने जा रहे हैं। इसका मतलब ये होगा कि जब वो दो चीज़ें कंबाइन होंगी तो उन दोनों चीज़ों के फीचर्स कंबाइन होंगे और वो कैसे लगेगा। सबसे पहले हमारे पास आ रहा है pedagogical content knowledge. Pedagogy, art of teaching, content आपको अपने सब्जेक्ट के ऊपर कमांड होना, उसके कॉन्सेप्ट और उसकी थियरीज और उसके जॉर्गन्स के बारे में आपको पता होना। पेडागॉजिकल कंटेंट नॉलेज किस चीज़ को रेफ़र करता है? ये फंडामेंटल एरिया टीचिंग को, लर्निंग को और टीचर्स की नॉलेज को। आ, मिसाल के तौर पे पैडागॉजी में आ जाएगा डेफिनेटली एवेलुएशन, असेसमेंट, स्टूडेंट के लर्निंग स्टाइल, आपके लर्निंग ऑब्जेक्टिव जो हमारे करिकुलम के होते हैं, और इसके साथ साथ ये चीज़ आ जाएगी कि जो करिकुलम हमने पढ़ाना है कंटेंट का, वो करिकुलम क्या है, इनको हम किस तरीके से सपोर्ट कर सकते हैं और किस तरीके से समझ सकते हैं। बिल्कुल वैसे ही कि अगर आप सिर्फ एक ही सब्जेक्ट ले लें तो वो डिफरेंट ग्रेड में उसकी डिफरेंट किस्म की रिक्वायरमेंट होंगी। डिफरेंट रिक्वायरमेंट की वजह से उसकी टीचिंग स्ट्रेटजी बदल जाएगी। जब हम बच्चों को लैंग्वेज स्टार्ट कराते हैं प्री स्कूल में तो हमारी टीचिंग स्ट्रेटजीज डिफरेंट होती हैं, पर ग्रेड फाइव में अगर हम लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं तो हमारी टीचिंग स्ट्रेटजीज भी डिफरेंट होंगी, बच्चों से हमारी असेसमेंट भी डिफरेंट होगी, लर्निंग ऑब्जेक्टिव भी डिफरेंट होंगे और हमारी कंटेंट एक्सपर्टीज़ भी डिफरेंट होगी। और जैसे जैसे ग्रेड बढ़ता जाएगा ये चीज़ें डिफरेंट होती चली जाएंगी। सो पीसीके का जो बुनियादी मकसद है वो आपकी इंस्ट्रक्शन को बेहतर करना है। जितनी आपकी अंडरस्टैंडिंग होगी कि आपको किस किस्म का नॉलेज और कैसी पैडागॉजी रिक्वायर्ड है, उतनी बेहतर आपकी टीचिंग स्ट्रैटेजीज़ बनेंगी और आपकी मेथडोलॉजी और जो कंटेंट मैटर है वो बेहतर तरीके से जेल इन हो सकेगा। अगली चीज़ आ जाती है एक्रोनिम में हमारे सामने, जिसको हम कहते हैं टेक्नोलॉजिकल कंटेंट नॉलेज। इसका मतलब ये है कि टेक्नोलॉजी भी हमारे सामने है और कंटेंट नॉलेज भी हमारे पास मौजूद है। टीचर्स जो हैं बुनियादी तौर पे डिफरेंट जब टेक्नोलॉजी उनके हाथ के अंदर आती है तो उनको क्या समझना चाहिए? उनको ये समझना चाहिए कि कैसे वो जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो इन्हें सपोर्ट करेगी टीचिंग में या उन्हें कॉन्ट्राडिक्ट करेगी। आ, ये जो टीचिंग टेक्नोलॉजी के साथ जो भी इंस्ट्रक्शन या प्लानिंग वो करते हैं वो टेक्नोलॉजी कितनी सपोर्टिव होगी या कितनी इनसपोर्टिव हो सकती है, इसके बारे में टीचर्स को नॉलेज होना चाहिए। और वो किस डिमांड में होना चाहिए, किस डोमेन में होना चाहिए कि वो उनकी कंटेंट नॉलेज को कैसे सपोर्ट करेगी। इसके अंदर हमारे टीचर्स जो हैं वो क्या सोच सकते हैं कि वो एडटेक टूल्स जो इस्तेमाल करने जा रहे हैं किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट या क्लास में पढ़ाने के लिए, आ, क्या बच्चे और क्या वो ख़ुद उनकी कॉम्प्रिहेंशन जो है उन टूल्स को इस्तेमाल करके बेहतर होती है या नहीं हो सकती, या किस किस्म के उसके साथ इशू आ सकते हैं। अब टेक्नोलॉजिकल पैडागॉजिकल नॉलेज के अंदर हम आ, ये टर्म इस्तेमाल करते हैं कि ये ऑल्सो ये एक और चीज़ जो इंट्रोड्यूस करवाती है वो ये करवाती है कि जब भी आप कोई गैजेट या टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे होते हैं या ऐप इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो डेफिनेटली आपको उसके फ़ीचर्स पता चलते हैं कि ये कैसे इस्तेमाल होगा, इसको किस किस तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल हम सर्च टूल्स की तरफ अगर जाते हैं तो हम ये देखते हैं कि सर्च टूल में और कितने फ़ीचर्स हैं और हम उससे क्या क्या किस्म की चीज़ें सर्च कर सकते हैं। क्या वो सर्चिंग टूल और उनमें से कौन कौन से सर्च टूल आपकी कंटेंट नॉलेज में आपको हेल्प आउट करेंगे और कौन से डिस्ट्रैक्ट करेंगे, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। सो, जब हम इन टूल्स को इस्तेमाल करते हैं आ, अपने पैडागॉजी के साथ, पढ़ाने की स्किल्स के साथ, एवेलुएशन और असेसमेंट के साथ, तो हम ये देखते हैं कि किस तरीके से जेलन होंगी, हमारे लेसन प्लान किस तरीके से बेहतर हो सकते हैं, कितनी इंटरेस्टिंग किस्म की एक्टिविटीज़ डेवलप हो सकती हैं और असेसमेंट डेवलप हो सकती है। पैडागॉजी, कंटेंट और टेक्नोलॉजी, इन तीनों को जब हम इंटीग्रेट करते हैं सेंसिबली, आर्ट ऑफ टीचिंग को समझते हुए, अपने कंटेंट को समझते हुए और वो जो टेक्नोलॉजी आप इस्तेमाल करने जा रहे हैं उसके फ़ीचर्स को समझते हुए कि वो कैसे आपकी टीचिंग मेथडोलॉजी और कंटेंट को सपोर्ट करेगी, इस टोटल कॉम्बिनेशन का नाम है TPACK.